Hello friends, 3S Kitchen में आपका स्वागत है। और आज मैं Rava Biscuit की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि हम शाम में चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं, सफ़र में ले जा सकते हैं या फिर इसे हम बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बाउल में 1 cup Rava लेंगे, 1/4 cup Maida, 1/4 cup पिसी हुई शक्कर, हाफ टी स्पून baking powder, 1 pinch salt और 2 टेबल स्पून ghee. इसे मैंने ghee को मेल्ट कर लिया था। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले इसे ड्राई मिक्स करना है। अब हम नीम गर्म पानी की मदद से डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इससे डो तैयार करूँगी। डो ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा हार्ड होना चाहिए। तो इस तरह से हम इसे डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे ढक के 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। 15 मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए Rava अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसे 5 मिनट और अच्छे से नीट कर लेंगे। तो डो यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें से थोड़ा-थोड़ा हिस्सा लेके इस तरह से बॉल बना लेंगे, लोई बना लेंगे पहले, और फिर इसे हम फॉक की मदद से इस तरह से डिज़ाइन देंगे। तो देखिए मैंने ये एक बना लिया है, बाकी के भी हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए हम सबसे पहले बॉल तैयार कर लेंगे। तो प्लेट में रख के भी आप इस तरह से इसे बना सकते हो। ये बहुत इजीली बन जाता है और इसमें से निकल भी जाता है इजीली प्लेट में से। आप चाहे हाथों की मदद से इसे बनाएं, चाहे प्लेट में रख के बनाएं। तो देखिए मैं यहाँ पर बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने सारे तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। गरम तेल में हमें इसे सावधानी से ऐड करना है और इसे डीप फ्राई करना है। इसे हम दोनों जानिब से गोल्डन ब्राउन होने तक के फ्राई करेंगे और इसे हम बीच-बीच में एक दो बार पलटते भी रहेंगे। आप देख सकते हो कि अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। बाकी के भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हो कि देखने में भी अच्छा है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं और ये देखने में भी बहुत अच्छा है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। देखिए मैं इसे तोड़कर दिखाती हूँ, अंदर से एकदम खस्ता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।